Hello dosto, के अंदर आप सभी का स्वागत है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो आपके भाई की स्टाइल बदल चुकी है, मतलब पूरा सौरभ जोशी लुक आ चुका है हमारा। मतलब मैंने किया नहीं है भाई, ये खुद ही हो गए मेरे बाल ऐसे। तो बहुत टाइम बाद आज मैं वीडियो बना रहा हूँ और हमारा माइक भगवान की दया से सब कुछ अब सही है। तो इसकी स्टोरी मैं बाद में बताऊंगा कभी। तो अभी बात कर लेते हैं कि आज के इस वीडियो के अंदर क्या चीज़ खास है। तो वॉरज़ोन का आज पूरा का पूरा टॉपिक है और बताने वाला हूँ कि भाई क्या हो रहा है इस गेम से रिलेटेड। तो आपने देख ही लिया होगा थंबनेल, जिसमें थंबनेल तो देख ही लिया होगा खैर आपने। बाकी अभी क्या चल रहा है ट्विटर पे, ट्विटर पे एक ऐसी चीज चल रही है जिसका कोई मतलब कोई जवाब ही नहीं है, मतलब कोई एंड he नहीं है, मतलब कोई आंसर ही नहीं है उसका कि वो है क्या चीज यार। तो यहाँ पर ये वीडियो क्लियरली देख सकते हो, ट्विटर के अंदर हर कोई यही पोस्ट कर रहा है कि भाई ये काउंटडाउन आखिरकार है किस चीज का। मतलब कोई डेट भी नहीं है, कोई टाइमर भी मतलब चल नहीं रहा है अभी तक, तो कुछ चला नहीं है, बस एक खाली एक वॉच सी हमें दिख रही है जिसमें कि जैसे कि आपने देखा होगा ना कि यार जो काउंटडाउन चलता है उल्टे टाइमिंग चलती है टिकटॉक टिकटॉक करके, वैसी कुछ हमें ये घड़ी सी देखने को मिल रही है। अब सब यही कह रहे हैं कि भाई warzone mobile की ग्लोबल लॉन्च बहुत ही ज़्यादा करीब आने वाली है, तो भाई अब काउंटडाउन स्टार्ट होने वाला है वॉरज़ोन की ग्लोबल रिलीज से रिलेटेड। आप लोगों को इसको देख के क्या लगता है नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि यार रियल में क्या रियल में ये जो गेम है ग्लोबल रिलीज होने वाला है या फिर यूं ही किसी ने यूं ही चीज़ें हो रही है, मतलब यूं ही किसी ने मतलब यूं ही कर दिया है ये। तो मतलब आपको तो पता ही होगा कि क्या है क्या नहीं है। बाकी अगर मेरी माने मुझे क्या लगता है, वैसे तो मैं हर एक चीज़ मैं आपको सही बताता आया हूँ आज तक। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि भाई सब बोल रहे थे कि इंडिया के अंदर आएगा, इसके रीजनल लॉन्च होंगे, और मैंने हमेशा से आपको ये बताया कि भाई इंडिया में रीजनल लॉन्च नहीं होंगे, और वैसा ही हुआ है, नहीं हुआ कुछ भी इंडिया के अंदर। तो मैं अभी भी आपको यही बोलूँगा कि ये टाइमर फाइमर से कुछ नहीं होने वाला है। ये जो गेम है ये अप्रैल से पहले रिलीज नहीं होने वाला, चाहे कितना ही काउंटडाउन कर लो। अभी तो ये आया है, पता नहीं अभी कितने टाइम तक ये यूं ही चलता रहेगा। मतलब ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता यार ये दस दिन बाद या फिर पंद्रह दिन बाद कुछ अनाउंसमेंट कर दे, फिर ये टाइमर स्टार्ट हो जाएगा काउंटडाउन वाला। हाँ भाई तीस दिन का चालीस दिन का टाइमर स्टार्ट इनका हो जाएगा। तो ऐसा भी समथिंग हो सकता है भाई, कुछ भी हो सकता है। आ, कुछ भी देखो पॉसिबिलिटी कुछ भी है, क्योंकि गेम अभी रिलीज़ के काफ़ी करीब है और जिस हिसाब से अपडेट पे अपडेट दिए जा रहे हैं, छोटी अपडेट बड़ी अपडेट छोटी अपडेट बड़ी अपडेट, भाई गेम को फुल ऑन ऑप्टिमाइज करने में लगे हुए हैं। तो उसको देखकर लगता भी है कि यार ये फुल ऑन भरसक प्रयास कर रहे हैं और आगे भी खसक सकती है इसकी ग्लोबल लॉन्च। तो कुछ पक्का नहीं कह सकते भाई, क्योंकि अभी भी गेम ऑप्टिमाइज बिल्कुल नहीं है। चार जी बी रैम के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। जैसे कि हमने पहले आ, बताया गया, जैसा कि पहले भाई मैंने आपको बताया था कि भाई दो जी बी इनकी वेबसाइट के अंदर लिखा हुआ है मिनिमम दो जी बी रिक्वायरमेंट, उसको हटा के इन्होंने चार जी बी कर दिया। दो जी बी तो पॉसिबल था ही नहीं भाई, ये बिल्कुल फैक्ट था, दो जी बी बिल्कुल पॉसिबल नहीं था, तो इन्होंने उसको हटाकर चार जी बी कर दिया। मतलब मिनिमम अब इस गेम की रिक्वायरमेंट चार जी बी रैम वाले फ़ोन हो चुके हैं।
चार जी बी तो मिनिमम होनी चाहिए और चार जी बी के अंदर भी ये गेम चल जाए तब है यार। अभी कोई भी चीज़ नहीं हुई है, कोई भी ऑप्टिमाइजेशन नहीं हुआ है चार जी बी रैम के डिवाइसेस के लिए। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद अभी इतनी जल्दी इसकी ग्लोबल रिलीज़ नहीं हो सकती। बाकी आपको क्या लगता है नीचे कमेंट मुझे ज़रूर कर देना। और ये टाइमर का क्या मतलब है यार, क्या बकचोदी सी हो रखी है यार ये, इसका भी आपके पास अगर आंसर है तो भाई मुझे नीचे कमेंट जरूर करना यार, क्या है क्या नहीं है। तो बस आज की वीडियो के अंदर I hope कि आपको छोटा सा वीडियो मेरा काफी इंफॉर्मेटिव लगा। चलो लाइक करके ना भूलो, लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि तुम्हारा भाई वापस से आ चुका है। अब ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस रोज देखने को मिलने वाले हैं भाई तुम्हें रोज, तो भाई को सपोर्ट करना बनता है। Thank you watching my video, thank you.